हरियाणा से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट के लिए घंटी बजाएं और सब्सक्राइब करें STV Haryana news, सच के साथ खबरें बेबाक।
वहीं आम आदमी पार्टी से नाराज चल रही चांदनी चौक से विधायक अलका लांबा एक बार फिर चर्चा में है। अलका लांबा का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो कहती नजर आ रही हैं कि पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है, पार्टी वर्करों को सवाल पूछने का भी हक नहीं। दरअसल पार्टी के व्हाट्सएप ग्रुप में अलका लांबा ने सीएम से केजरीवाल से कुछ सवाल पूछे, जिसके बाद उन्हें उस ग्रुप से हटा दिया गया है, जिसे लेकर अलका लांबा खासी नाराज चल रही हैं। उनकी नाराजगी इतनी बढ़ गई है कि उन्होंने पार्टी छोड़ने की घोषणा भी कर दी है। उन्होंने एक ट्वीट के जरिए संदेश दिया कि 2013 से शुरू हुआ आम आदमी पार्टी के साथ का सफर 2020 में खत्म हो जाएगा। साथ ही उन्होंने उम्मीद जताई है कि आम आदमी पार्टी दिल्ली में एक मजबूत विकल्प बनी रहेगी। अलका लांबा ने पार्टी के साथ अपने सफर को यादगार बताया।
जो आम आदमी पार्टी का व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें मुझे दोबारा से जोड़ा गया था, लेकिन पाँच महीने उस ग्रुप में मेरी किसी से कोई बात नहीं हुई और ना ही किसी भी बड़े नेता से दिसंबर से लेकर इन पूरे चुनावों के दौरान, चुनावों के खत्म होने तक आज तक कोई बात हुई। लेकिन आज दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal जी द्वारा एक मैसेज उसमें पोस्ट किया जाता है कि हमें अब दोबारा से जनता में जाने की जरूरत है, जनता से हमें आ, हमसे गलती हुई है, हमें जनता से माफी मांगनी चाहिए और हमें एक मौका देने की बात करनी चाहिए। क्या गलती हुई है, क्या उस गलती के बारे में भी चर्चा हो, वो गलती क्या थी, उस गलती में हमें दोबारा ना हो उस पर बात होनी चाहिए, सुधार कैसे होंगे। मैंने जब ये प्रश्न पूछा कि वो गलती क्या है, उस पर भी चर्चा हो जाए, तो मुझे व्हाट्सएप ग्रुप से हटा दिया गया क्योंकि मैंने ये बात पूछी और ये मैंने बात व्हाट्सएप के ग्रुप पे पूछी जो मेरी पार्टी को अच्छी नहीं लगी।
तो चांदनी चौक से विधायक अलका लांबा, लेकिन देखिए किस तरह अपनी ही पार्टी पर उन्होंने सवाल खड़े किए। arvindkejriwal पर एक बार फिर से उन्हीं की पार्टी के नेता ने सवाल खड़े किए हैं। आम आदमी पार्टी बनने के बाद जो एक पूरी टीम arvindkejriwal की थी वो एक एक करके कैसे टूटी, ये सबने देखा। अलका लांबा जो कि कांग्रेस छोड़कर आम आदमी पार्टी में आई थी, वो इस वीडियो मैसेज के जरिए, जरिए सब कुछ बता रही हैं कि किस तरीके से आम आदमी पार्टी में किसी को भी कुछ भी बोलने का हक नहीं है। अलका लांबा कह रही हैं कि उन्होंने पार्टी के एक व्हाट्सएप ग्रुप पर एक मैसेज किया, जिसके बाद उन्हें उस ग्रुप से निकाल दिया गया।